नमस्कार दोस्तों हमारे YouTube चैनल HP Job Alert में आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल पुलिस बरती 2021 के बारे में इसमें दोस्तों आई उस सिमा में छूट मिलेगी या नहीं और फिजिकल की जो है इसमें फुल इंफॉर्मेशन आपको दी जाए हैं दोस्तों हाइट के एक से प्लेकर पांच तक मार्क सेते हैं तो वह किस तरह से लगते हैं वह भी बात करेंगे और लास्ट में बात करेंगी कि एज रिलेक्सेशन जो आपको मिलेगी या नहीं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अ के लिए टोटल स्बब्어 इस आपकी ।षे मेंट होगा इस में आपको एक्सट्रा अटेम्ट नहीं दिये जाएंगी तो आपको एक यी बार में येह अटैम्ट करिणा होगा दोस्तों बात करते हैं लॉंग जंप की तो फीमेल केंडिडेट के लिए लॉंग जंप तीन मीटर का रहता है और मेल केंडिडेट के लिए चार मीटर का रहता है इसमें आपको तीन मौकी दिये जाते हैं इसमें आपको तीन बार में आपको एक बार में ये निकालना होता है और बात करते हैं high jump की तो female candidate के लिए आपका एक मेटर रहता है और male candidate के लिए आपका जो high jump रहता है वो 1.25 मेटर रहता है इसमें भी आपको तीन मौके दिया जाते हैं दोस्तों अब बात करते हैं जो height height minimum कितने रहनी चाहिए और जर्नल के लिए male journal के लिए 5 foot 6 inch और SCST के लिए 5 foot 4 inch और female के लिए जो 5 foot 2 inch journal और 5 SCST के लिए height रहनी चाहिए दोस्तों वीडियो में आगे बात करेंगे कि height bonus जो male के लिए किस तरह से मिलता है दोस्तों इसमें आपको एक से लेकर पांच marks तक लग सकते हैं तो height अगर आपकी 5 foot 8 inch है तो आपको 1 marks लगेगा अगर 5 foot 9 inch है तो 2 marks और 5 foot 10 inch तो 3 number और 5 foot 11 inch अगर आपकी height है तो 4 number लगेंगे और अगर आपकी 5 foot 11 inch से ज्यादा है यानि कि छे फिट है तो आपको इसमें पांच नंबर लगेंगे दोस्तो पे स्केल की बात करें तो 5910 से 20,200 और 1100 रुपए ग्रेड पे आपको मिलेगा तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10th प्लस 2 आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इसके लिए और एप्लिफिकेशन फीस जो है जर्नल की 140 रुपए और SCST, OBC की आपकी 35 रुपए सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रेटन टेस्ट, फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट और परस्नाइलिटी टेस्ट, मेडिकल ये आपका सेलेक्शन प्रोसेस रहेगा एज लिमिट की बात करें तो जर्नल के लिए 18-23 और SCST, OBC और खाज के लिए 18-25 होमगार्ट के लिए 20-18 साल और दोस्तों वीडियो के अंट में बात करते हैं कि एज रिलेक्शेशन जो है आपको मिलेगी या नहीं दोस्तों एज रिलेक्शेशन आपको शायद नहीं मिल सकती है आपकी जो केटिगेरी वाइस जो आपको मिलती है जिस तरह से जर्नल के लिए 18-23 और OVC SCST के लिए 18-25 होमगाड के लिए 20-28 इस तरह से आपको मिलेगी तो दोस्तों कमेंट करके हमें बताएं कि जो एज रिलेक्शेशन है वो मिलनी चाहिए अगर मिलनी चाहिए तो कितनी मिलनी चाहिए दोस्तों वीडियो में इतना ही धन्यावाद वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे धन्यावाद